Hello friends, welcome to FSC channel. दोस्तों एफएससी चैनल में आपका स्वागत करता हूं और दोस्तों ये वीडियो लेकर आया हूं अधीनस्थ सेवा चयन आयोग उत्तर प्रदेश के बारे में। तो जैसा कि आपको पता होगा कि फ़िलहाल में कोविड नाइन्टीन की वजह से बहुत सारी चीज़ों को रोक दिया गया है, यहाँ तक कि रिजल्ट भी नहीं आ रहे हैं और साथ ही कोई एग्ज़ाम्स भी नहीं करवाए जा रहे हैं। हालांकि UPSSSC ने एग्ज़ाम्स करवाना शुरू कर दिया है। जैसा कि आपको पता होगा कि बीईओ का एग्ज़ाम जो है वो 16 तारीख को प्रस्तावित है और 9 तारीख को बीएड एग्ज़ाम्स भी करवा लिए गए। तो दोस्तों इसी तरह से अधीनस्थ सेवा चयन आयोग उत्तर प्रदेश भी कुछ अपडेट दे रहा है, जैसा कि ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं है, लेकिन सूचनाओं के माध्यम से मैं आपको इस चैनल के माध्यम से बताने की पूरी कोशिश करूंगा। तो दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करें और हो सके तो लाइक और शेयर भी लोगों को करें। तो दोस्तों जैसा कि अपडेट जो मिल रही है वो मिल रही है कि अभी रिजल्ट इस महीने में जारी हो सकते हैं। और जैसा कि आपको पता होगा कि केंद्र सुपरवाइज़र का, युवा कल्याण विकास अधिकारी और स्टेनोग्राफर के रिजल्ट अभी जारी नहीं हुए हैं और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि इन तीनों में से किसी एक का रिजल्ट इस अगस्त माह में आ सकते हैं। यहाँ तक कि मान कर चलिए इस महीने के लास्ट तक इन तीनों में से किसी एक के रिजल्ट जारी हो सकते हैं UPSSSC के थ्रू। और दोस्तों आप ऑफिशियल वेबसाइट हमेशा चेक करते रहिए और इससे रिलेटेड हम आपको अपडेट देते भी रहेंगे। और एग्ज़ाम्स की बात करें दोस्तों, जैसा कि जानकारी मुझे प्राप्त हो रही है तो एग्ज़ाम दोस्तों नवंबर में स्टार्ट हो जाएंगे। जैसा कि UPSSSC भी अपना एग्ज़ाम्स बीओ का जारी कर दिया है और जैसा कि अब धीरे-धीरे सारी प्रक्रियाओं को ढिलवाई दिया जा रहा है और एग्ज़ाम्स करवाए जाएंगे। तो अधीनस्थ सेवा चयन आयोग भी अपने एग्ज़ाम्स कैलेंडर में जो भी सुधार होगा उसको ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू तो बताएगा ही, लेकिन कोई अपडेट आएगी तो ऑफिशियल वेबसाइट के थ्रू जारी कर दिया जाएगा। तो आप ये मान कर चलिए कि जो भी एग्ज़ाम्स बचे हुए हैं या फिर अभी तो फ़िलहाल में वैकेंसी की कोई अपडेट नहीं है, लेकिन जो टारगेट में है वो लेखपाल की वैकेंसी है और कब तक आएगी, यहाँ तक की चर्चाएं बहुत दिनों से चल रही हैं कि आखिर लेख-, लेखपाल की जो वैकेंसी है वो कब तक आएगी। तो इसको अभी फ़िलहाल में कोई अपडेट नहीं मिला है जिससे मैं आपको सटीक जानकारी दे सकूं, लेकिन यदि एग्ज़ाम्स करवाने की बात है तो वो नवंबर से स्टार्ट हो जाएंगे। और आपको पता होगा दोस्तों कि कोविड नाइन्टीन की वजह से सम्मिलित तकनीकी सेवा सामान्य चयन परीक्षा 2016 का जो एग्ज़ाम था वो मार्च में प्रस्तावित था, लेकिन वो हो नहीं पाया और धीरे-धीरे सारे एग्ज़ाम्स को टालते चले गए। तो इस एग्ज़ाम्स को करवाने के पूरे चांसेस हैं और वो नवंबर माह में प्रस्तावित किए जाएंगे।
तो ये सारी दोस्तों अपडेट मुझे मिली है और मैंने इस चैनल के माध्यम से आपको बताने की पूरी कोशिश की है। हालांकि हेर फेर भी हो जाते हैं एग्ज़ाम्स में और आपको पता ही होगा कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग कितना ढिलवाई से काम करता है, ये तो आपको हमको भली बात अच्छी तरह से पता है। तो हो सकता है कुछ चेंजेस हो जाएं, लेकिन अनुमान जो भी मैं बता रहा हूँ यही है। तो दोस्तों अपनी आप तैयारी जारी रखें और कोई अपडेट मिलती है तो मैं इस चैनल के माध्यम से आपको बताने की पूरी कोशिश करूंगा। और दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को SCRIBE कर लें और आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछें। आज की वीडियो दोस्तों यहीं पे समाप्त होती है, तब तक के लिए धन्यवाद। Take care, bye bye.